समण संघ का आठवां गोल्डन नियम, संघ राजनीति में कभी नहीं जाएगा। जैसे ही कोई व्यक्ति इस नियम के बारे में सुनता है या पढ़ता है, खास तौर से वो जिसको बार-बार ये बताया गया है कि राजनीति सभी तालों की मास्टर चाबी है और फिर ऊपर से बाबा साहब Ambedkar का नाम लिया जाता है, तो आदमी आँख बंद करके यकीन कर लेता है कि राजनीति सारे मास्टर यानी सारे दुखों की, सारे अधिकार लेने की चाबी है और अगर राजनीति नहीं है तो कुछ नहीं है। तो वो सोचता है कि अरे ये संघ वाले तो राजनीति में कभी जाएँगे नहीं, तो करेंगे क्या? वो पूछता है कि भाई करेंगे क्या, आखिर जब राजनीति करोगे नहीं तो फिर फायदा क्या संघ का? मतलब व्यक्ति की सोच को सिर्फ एक पॉइंट पे, एक बिंदु पे लाके रोक दिया कुछ लोगों ने और वहाँ से राजनीति के अलावा उनको कुछ दिखाई नहीं देता। ये बात सही भी है और ये बात गलत भी है। सबसे पहले ये समझें कि राजनीति का अर्थ क्या है। राज माने होता है राजा, राजा से संबंधित, राजकुमार से संबंधित, राजकुमारी से संबंधित, राजमहल से संबंधित, राज दरबार से संबंधित। ये जितने भी राज या राजा हैं, पाली भाषा में तो उनको रई बोला करते थे, पर संस्कृत भाषा में रई का राजा कर दिया, राज कर दिया। और नीति का मतलब है, नीति शब्द बना है नियति से, और नियति का मतलब होता है ले जाने वाला, जो ले जाता है, यानी ले, ले जाया जाता है। तो ले जाया जाता है मतलब किसी व्यक्ति को ले जाया जाता है। जैसे कहीं आप जाते हैं और कोई आपका हाथ पकड़ के आपको कहीं ले जाए तो उसको बोलते हैं ले जाया जाता है, नियति। तो ले जाया जाता है मतलब कोई मार्ग है पहले से, उस पे ले जाया जाता है, उसको नियति बोलते हैं। कहीं कोई बात होता है तो कहते हैं ये तो इसकी नियति है, और कई बार बोलते हैं परिनियति है, यानी कि पूरी तरह से नियति है, इसमें कोई चेंज नहीं है।
और अगर इसका ये प्रेजेंट टेंस है, वर्तमान टेंस है, ये वाक्य है, अगर इसका हम पास्ट टेंस बनाएं यानी कि हो चुका है, किया जा चुका है, तो उसको बोलते हैं नीत। नीत माने ले जाया गया हुआ, यानी इसको ले जाया गया हुआ है। जैसे किसी को कोई व्यक्ति अपने घर बुलाए और वहाँ से वो पड़ोस के घर जाए और पड़ोस के घर वो पहुँच जाए तो कहते हैं इसको वो बच्चा ले जाया गया है। तो यहाँ जो नीत शब्द है उसमें अगर ई लगा दें नीति, तो वो नाउन बन जाता है, यानी कि गाइड, ले जाने वाला, वो नीति हो गई। तो नियति, नीत और नीति, ये शब्द नियति से बने हैं। इसका मतलब हमें वो मार्ग या मार्ग पे पहुंचाने वाला गाइड, यानी गाइडेंस और गाइड या गाइडेड। जो नियति है वो गाइड, गाइड हो गया, और जो या गाइड्स हो गया, और जो इसके अंदर नीत है वो गाइडेड हो गया, और जो नीति है वो गाइडेंस हो गई। तो राजा की नीति यानी राजनीति, यानी राजा हमको कहीं लेके जा रहा है, इसको बोलते हैं राजनीति। राजा के द्वारा हम कहीं जा रहे हैं, इसको बोलते हैं राजनीति। राजा हमको कहीं अपने अपने पीछे गाइड कर रहा है, इसको बोलते हैं राजनीति। पर भारत में तो आजकल कोई राजा है नहीं, इसलिए राजनीति शब्द यहाँ बेकार है। यहाँ है लोकनीति और संघ नीति। भारत गणराज्य संघ का संविधान, संघ की नीति, या लोकसभा में जो लोग रहते हैं लोकनीति, दोनों की बात एक ही है। यानी कुछ लोग हैं जिनको हम चुनते हैं, वो हमको लेके जाते हैं, वो हमारे गाइड हैं। कुछ जो संघ है, भारत गणराज्य संघ के जो लोग हैं, वो लो-, लोगों को चुनते हैं, तो लोग यानी संघ खुद ही लेके जाते हैं। तो संघ नीति या लोक नीति, या पुराने समय में इसको गण नीति बोलते थे। गण माने लोगों का समूह, यानी लोग जहां लेके जाएं, जो तय करें। तो सोचने वाली बात यह है कि प्राकृतिक, क्योंकि हम यहाँ बार-बार बताते हैं कि सबसे पहले जो जीव थे या जो प्राकृतिक चीज़ें थीं, उन्होंने इकट्ठा होके अपनी सुरक्षा, अपना विकास और अपना सुख समझा। और वो ऐसे जीव थे जिनके ना कान थे ना नाक थे, एक कोशिकीय, दो कोशिकीय, बहुकोशिकीय। फिर बाद में इंद्रियां बननी शुरू हुई, यानी सेंसेस बनने शुरू हुए। शुरू शुरू में सेंसेस नहीं थे, जब सेल्स बनी तो किसी के कान बने, किसी की नाक बनी, त्वचा बनी, त्वचा में सेंसेस होते हैं, किसी की जीभ बनी, किसी के हाथ पैर जो बने, और बहुत बाद में जाके फिर नाक बनी, और उसके बाद में भी जाके आँख बनी। पहले एक आँख बनी, फिर एक आँख से दो आँख बनी।
ये सेंसेस बने हमारे और मन बना हमारा, जो मन चलता है। इसलिए मनुष्य वो प्राणी है जिसके पास में छः के छः इंद्रियाँ होती हैं, छः के छः सेंसेस होते हैं। बहुत सारे जानवर ऐसे हैं जिनके पास में पाँच इंद्रियाँ होती हैं, यानी मन तो बहुत कम होता है उनके पास में। और बहुत सारे जानवर जीव ऐसे हैं, जंतु, जिनके पास में कुछ इंद्रियाँ नहीं होती। तो वो सारे एक इंद्री वाले या दो इंद्रिया वाले या चार इंद्रिया वाले या छः इंद्रिया वाले, उनको पता था कि इकट्ठे रहेंगे तो सुरक्षित रहेंगे तो जान बच जाएगी, इकट्ठे रहेंगे तो खाना मिल बांट के खा लेंगे तो विकास होगा, इकट्ठे रहेंगे तो सुखी रहेंगे, दुखी नहीं रहेंगे। और उन्होंने अपने इकट्ठे रहने के प्रोसेस को प्राकृतिक रूप से डेवलप किया। और जहाँ तालाब में एक मछली चलती है, सारी मछली उसके पीछे पीछे जाती हैं और वो एक साथ मुड़ती हैं। उनका कम्युनिकेशन नहीं होता, वो सिर्फ देखती हैं कि संघ कहाँ जा रहा है तो सारी मछलियाँ मुड़ जाती हैं। आकाश में जो पक्षी हैं वो एक दिशा में जाते हैं तो सारे उसी दिशा में मुड़ जाते हैं। जंगल के अंदर अगर हिरन भागते हैं तो एक तरफ भागते हैं। जो समाई मारा करके अफ्रीका के अंदर बहुत बड़ा जंगल है, वहाँ लाखों के लाखों जीव एक साथ चलते हैं और एक तरफ चलते हैं। उन्हें पता है कि सबको साथ ही जाना है, और कोई अलग जाना चाहे तो उसको मगरमच्छ पकड़ लेता है, शेर पकड़ लेता है या चीता खा जाते हैं उसको। वहाँ बड़े सारे मसाई मारा में बहुत सारे जीव हैं, वहाँ जंगल अभी भी वैसे के वैसे हैं। तो इसका मतलब ये हो गया कि हम शुरू से संघ नीति में, गण नीति में, लोक नीति में रहते थे। राजा बहुत बाद में बने। चंद्रगुप्त मौर्य के इतिहास में बताया जाता है कि उन्होंने पहली बार सेना बनाई और सेना रखी, पेड सेना, यानी जो सेना का चलन हुआ है रखने का, साधारण मनुष्य को सेना बनाने का, सिपाही बनाने का जो चलन है वो चंद्रगुप्त मौर्य से, मौर्य से आरंभ हुआ है। उससे पहले सेना नहीं होती थी, पेड सेना नहीं होती थी। आजकल तो हर देश से सेना रखता है अपनी सुरक्षा के लिए। और उससे पहले ये बताते हैं, इतिहास ये बताता है कि हमारे यहाँ कोई राजा की या राजनीति नहीं होती थी। तो ये बात तय है कि सबसे पहली जो नीति है प्राकृतिक रूप से वो गणनीति या सांघिक नीति, संघ नीति या लोक नीति, तीनों एक ही बात है। इसको पब्लिक टेक्निक बोल सकते हैं या पब्लिक की जो एंथ्रोपोलॉजी के हिसाब से जो पब्लिक रूल्स बनाती है, पब्लिक रूल रूल्स बोल सकते हैं, पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन बोल सकते हैं। तो ये जो संघ नीति है, लोक नीति है या जो गण नीति है, ये राजा की नीति में कैसे बदली, इसका एक प्रोसेस है।
इसका प्रोसेस ये है कि जब हम गण नीति बनाते हैं या संघ नीति बनाते हैं या लोक नीति बनाते हैं तो गण नीति में एक गण इसी बनाते हैं, जिसको गणेश बोलते हैं, गणेशी बोलते हैं। जो गण इसी होता है, इसी माने वैज्ञानिक जानकार, तो उसको हम बनाते हैं। आज के समय आप कह सकते हैं गाँव का प्रधान, तो गण इसी बनाते हैं, गण का समूह का जानने वाला, ज़्यादा जानने वाला। और दूसरा जो हम बनाते हैं वो बनाते हैं लोक सभा के अंदर लोकपति, जो आज के समय संसद में बनता है। तो सारे जितने भी चुने हुए प्रतिनिधि हैं वो लोकपति, जिसको प्रधानमंत्री बोलते हैं, वो बनाते हैं, जो व्यवस्था को चलाता है। और जो संघ है, संघ अपना कोई ना कोई संघ का सभापति जो संघ का संचालन करता है, जो हमारी वहाँ संगति लगती है, वो टेम्परेरी रूप से बनाता है, परमानेंट नहीं होता। तीनों ही सिस्टम में परमानेंट नहीं होता, बस आवश्यकता पड़ती है बना लेते हैं या कुछ समय के लिए बना लेते हैं। पर जब वो परमानेंट नहीं होता और हम उसे टेम्परेरी बनाते हैं तो वो काम करता है, और पुराने समय में ईमानदारी से काम करता होगा, इतने करप्शन वरप्शन नहीं होंगे, छोटा मोटा कोई करप्शन कर लेता होगा, पार्शलिटी कर लेता होगा। पर अगर एक ही व्यक्ति को लगातार गणपति बनाए या एक ही व्यक्ति को लोकपति बनाए या एक ही पति को, एक ही व्यक्ति को संघ का संचालन या संघ का सभापति या संघ को चलाने वाला उपट्ठाक बनाए, तो वो उसका राइट बनना शुरू हो जाता है, उसका अधिकार आ जाता है। जैसे कोई व्यक्ति कहीं झोंपड़ी डाल के रहे और वो वहीं रहता रहे तो 20 साल तक अगर रहता है तो सरकार भी कहती है अब ये ज़मीन तेरी होगी, तेरा अधिकार हो गया, क्योंकि तू इस पर 20 साल से है। वैसे ही वो लोग जो सांघिक प्रक्रिया में टेम्परेरी रूप से सेवा देने आए, लोगों ने कहा तुमने अच्छी सेवा दी, तुम इस पर रहो। कुछ समय तक उन्होंने सेवा की, फिर उनका अधिकार बन गया, क्योंकि जब वो वहाँ रहता है तो उसको कुछ मिलता है, क्योंकि वो लोगों को कमांड करता है, लोगों को बताता है, नीतियाँ चलवाता है, सारा मैनेजमेंट करता है। फिर उसे उस मैनेजमेंट का, उस कमांड का, उस प्रमुख का, उस प्रधानी का सुख का एहसास होना शुरू हो जाता है और फिर उसके राग में आ जाता है। और जब उसके राग में आ जाता है तो फिर उसको छोड़ता नहीं है और छोड़ना चाहता नहीं है, फिर उसकी इच्छा जागृत हो जाती है, तो वो वहीं बने रहना चाहता है। बस यहीं से गणनीति, संघनीति और लोकनीति राजनीति में बदल गई और धीरे-धीरे करके राजनीति डेवलप हो गई। राजनीति अप्राकृतिक है, प्राकृतिक नहीं है। वो कुछ उन व्यक्तियों की इच्छा के ऊपर है जो छोड़ना नहीं चाहते, जो अधिकार लोगों ने दिए, जो संघ ने दिए।
और फिर उन्होंने अपने परिवार को वारिस बना दिया, फिर उनके परिवार को बना दिया और फिर लोगों ने उसको एक्सेप्ट कर लिया। लोगों को पता ही नहीं कि इसको टेम्परेरी बनाया गया था और ये परमानेंट हो गया। फिर वो कहता है कि मेरे तो दादा के दादा के दादा के दादा राजशाही खानदान हो गया। प्राकृतिक रूप से किसी का राजशाही खानदान नहीं है, सारे बंदर थे, तो बंदरों का तो कोई राजशाही संस्कार होता नहीं, बंदरों का कोई महल नहीं होता, कोई राज दरबार नहीं होता। बंदरों का और जो बनमानुष हैं उनका कौन सा सिपाही और कौन सी सेना होती है, कौन सा राज दरबार है, कौन सा वहाँ पे नर्तकी डांस करती है, कौन सी वहाँ अप्सराएँ रह रहती हैं, कौन सा वहाँ पे सजाएँ होती हैं, कुछ नहीं होता बंदरों का। हम बंदरों से बने हुए हैं। पर जैसे चेतना आई और उन लोगों ने इसको अपना अधिकार बना लिया और उन्होंने इसको अधिकार को बना रहे चलाने के लिए सारे साम दाम दंड भेद छल कपट के सारे षड्यंत्र किए। कुछ लोगों ने तो अपने परिवार के लोग लोग ही मरवा दिए, कुछ ने जो लोगों ने आवाज़ उठाई वो मरवा दिए। जिसने भी लोगों की आवाज़ उठाई, लोक की आवाज़ उठाई, जिसने भी आम पब्लिक की आवाज़ उठाई, जिसने भी संघ की बात की, जिसने भी ये कहा कि लोग जो चाहेंगे वो कहेंगे, वो मरवा दिए गए या उनको जेल भिजवा दिया गया, क्योंकि वो व्यक्ति छोड़ना नहीं चाहता और वो ऐसे लोगों को शामिल कर लेता है जो लोग उसमें हों। ये सभी दुनिया में चलता है सिस्टम, आज भी चलता है। आज भी जहां लोकतंत्र स्थापित हो चुके हैं, अगर एक टेनोर से ज़्यादा दूसरा टेनोर आता है या तीसरा टेनोर आता है तो वो व्यक्ति संविधान में ऐसे चेंजेस कर लेते हैं कि वो परमानेंट ही बने रहते हैं। यहाँ तक कि कम्युनिस्टों में भी ये बीमारी देखी है, जहाँ कम्युनिस्टों का मतलब है कि काम ही कम्युनिटी करेगी, यानी कम्युनिटी का मतलब ही संघ होता है। कम्युनिटी जो कम्युनिस्ट होते हैं वो कम्युनिटी यानी कि जो लोग रहते हैं उसको कम्युनिटी बोलते हैं। तो कम्युनिटी वाले सिस्टम के कम्युनिस्ट जो सिस्टम है उन्होंने भी संविधान बदल लिए, बड़े-बड़े देशों ने बदल लिए, क्योंकि कौन अपनी सुविधाएं, कौन अपनी सुख, और जो वो लोगों पर रूल करता है, लो, लोगों को गुलाम बना के चलता है, उसके आदेश चलते हैं, उसका मज़ा ही कुछ और है। उस मज़ा के चक्कर में डेमोक्रेसी का वो बैंड बजा देते हैं। तो इस तरह से राजनीति, जो लोकनीति थी वो राजनीति में कन्वर्ट होती चली गई। भारत के अंदर भी जो समणों की व्यवस्था है वो गण परिषद के आधार पर थी, उसको गणेश चलाया करते थे, गणपति चलाया करते थे। जो सांघिक व्यवस्था थी वो सांघिक व्यवस्था ज़्यादा मजबूत थी। और यहाँ राजा भी थे, जैसे पसंदी राजा थे, पर पसंदी राजा का इतना नहीं चलता था। जो गण परिषद ने कह दिया, जो संघ ने कह दिया, जो लोगों ने कह दिया, वो फाइनल होता था। ये बात पूरी तरह से तय है। तो यहाँ जो सिस्टम चल रहा है, जो अभी सिस्टम चल रहा है, वो सिस्टम समण संघ में नहीं था और भिक्खु संघ में भी नहीं था। भिक्खु संघ के अंदर भी सांघिक प्रक्रिया होती थी, वहाँ भी कोई राजतंत्र नहीं था। भारत में जो आज के समय सिस्टम है वो भी सांघिक है। जो संविधान के अंदर है, जो विधानसभा के अंदर है, जो गांव के अंदर है, जो पंचायत के अंदर है, जहां भी पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन है, जहां पब्लिक वोट देती है या पब्लिक चुनती है, वो सारे सिस्टम सांघिक हैं। पर सांघिक सिस्टम पूरी तरह से सांघिक नहीं है।
वो सांघिक सिस्टम खत्म हो जाते हैं जब लोकसभा के अंदर विप जारी होता है और विप जारी होने पे वो स्वतंत्रता खत्म हो जाती है जो एकल व्यक्ति की चुनी हुई है। फिर उसको अपने समूह और अपने ग्रुप के लिए अपना जो उसका पार्टी है, उसका जो नेता है, उसके कहने पर वोट डालना पड़ता है, चाहे वो बात गलत है या वो वो बात सही है। ये ठीक पोजीशन राजनीति की है, यानी राजा की नीति की है, ये सांघिक या संविधान की नीति नहीं है। तो इसलिए सांघिक नीति को धीरे धीरे करके राजनीति में लोग बदलते हैं, ये सारी दुनिया में होता है। और जब ये ज़्यादा चलती है तो फिर दोबारा से सांघिक नीति आ जाती है, ये सर्कल चलता रहता है। सांघिक नीति और राजनीति। सांघिक नीति, आप राजनीति को व्यक्तिगत नीति भी कह सकते हैं, व्यक्तिवादी नीति भी कह सकते हैं, नेतावादी भी कह सकते हैं, एकलवादी भी कह सकते हैं। तो लोगों की नीति और एक व्यक्ति की नीति, इनमें आपस में हमेशा झगड़े रहते हैं और ये रोटेट होती रहती हैं, चलती रहती हैं। तो भारत में आज के समय सांघिक नीति है, संविधान की नीति है, संघ की नीति है, लोगों की नीति है। पर संविधान की नीति को अगर आप बाउंड कर देंगे और व्यक्ति अपने हिसाब से अपनी वोट नहीं डाल सकता संविधान के अंदर, तो वो राजनीति में बदल जाती है, फिर वो सांघिक नीति नहीं रहती है। इसलिए जिस दिन विप का नियम आया कि आपको पार्टी की इच्छा अनुसार वोट देना पड़ेगा लोकसभा के अंदर, फिर उसकी आज़ादी खत्म। यानी कि जिसको हमने चुन के भेजा वो व्यक्ति अपनी इच्छा से, अपने विवेक से डिसीजन नहीं लेगा। वो अपने जो उसका एक व्यक्ति है, जो उसका राजा है, जो उसके ग्रुप का राजा है, उसके कहने से जो वो डिसाइड करेंगे, एक आदमी या चार आदमी, वही सबको करना पड़ेगा। तो संघ राजनीति में नहीं जाते, क्योंकि पहले भी संघ राजनीति में नहीं गए और अभी भी नहीं जाते, क्योंकि वो राजा है ही नहीं। जब राजा हैं ही नहीं तो राजनीति में नहीं जाते, पर सारे संघ लोकनीति में जाते हैं, संघ नीति में जाते हैं, गण नीति में जाते हैं। दरअसल ये आठवां जो नियम है हमारा एग्जैक्ट जो है वो ये है कि संघ हमेशा गण नीति में जाएगा, संघ हमेशा लोक नीति में जाएगा, संघ हमेशा सांघिक नीति में जाएगा। ये सेंटेंस है। पर इसको जो पास किया और जब ये प्रेजेंट किया तो इसको ऐसा कहा गया कि संघ कभी राजा की नीति में नहीं जाएगा, यानी राजनीति में या व्यक्ति की नीति में नहीं जाएगा, ऐसा कहा गया। क्योंकि दो ही तरह की नीतियां होती हैं, या तो एक व्यक्ति हमें ले जाए जिसको राजा बोलते हैं, या राजा ना भी बोले तो एक व्यक्ति हो गया, वो हमको ले जाए, गाइडेड करे, या पूरा संघ डिसाइड करे और वो जहां हमको लेके जाता है पूरे संघ को वहां जाएं। तो हम हमेशा संघ के साथ जाएंगे, संघ की नीति में जाएंगे। पर चूंकि राजनीति का प्रचलन ज़्यादा है और राजनीति हमारे समाज और हमारे पूरे भारत के अंदर ज़्यादा शब्द प्रचलित है, लोकनीति, सांघिक नीति या गण नीति ये प्रचलित नहीं है, इसलिए यहाँ राजनीति में संघ कभी नहीं जाएगा ऐसा कहा गया। तो राजनीति में क्यों नहीं जाएगा? राजनीति में इसलिए नहीं जाएगा क्योंकि जो पॉलिटिक्स है, अब मैं इसको पॉलिटिक्स बोलूँगा क्योंकि राजा की नीति तो है नहीं। पॉलिटिक्स के अंदर आपको विचारधारा नहीं काम करनी है, ना ही विचारधारा पे आपका कोई पालन होगा, ना ही उस पर कोई काम करना है। आइडियोलॉजी से पॉलिटिक्स का कोई लेना देना नहीं है। पॉली माने होता है बहुत सारे, यानी बहु, मैनी, और टिक्स माने होता है नीति, यानी कि आप कौन सी ट्रिक्स अपनाओगे, कौन सी ट्रिक्स करोगे, शास्त्र हो गया एक तरह से। तो वहाँ पॉली यानी बहुत सारे लोग आपको पकड़ने पड़ते हैं। पर हमारा नियम तो है केवल समण। तो अगर हम राजनीति में जाते हैं, संघ अगर राजनीति में जाता है तो फिर उसको समण के अलावा बमणों के पास भी जाना पड़ेगा, तो उसकी आइडियोलॉजी खत्म हो जाएगी। तो राजनीति की एक ही आइडियोलॉजी होती है कि उसे साम दाम दंड भेद छल कपट से चुनाव को जीतना है। पर संघों की आइडियोलॉजी ये होती है कि कुछ भी हो जाए, पर जिन लोगों के भले के लिए संघ बना है उनसे आगे वो कहीं नहीं जाएगा। तो हमारा नियम है केवल समण, इसलिए हम नहीं जा सकते। राजनीति के अंदर बहुत झूठ बोला जाता है, बहुत झूठे झूठे वायदे किए जाते हैं, क्योंकि जीतना है, वहाँ तो सिर्फ एक ही उद्देश्य है कि जीतना है। पर संघ कभी झूठ नहीं बोलते। संघ जो कहते हैं वो करते हैं। संघ तथागत होते हैं। संघों की मर्यादा होती है, उनका गौरव होता है, उनका गारव होता है। तो संघ अगर राजनीति में जाएगा तो पचास झूठ बोलेगा तो संघ खत्म हो जाएगा। राजनीति के अंदर पैसा बहुत प्ले होता है, वहाँ बहुत खर्चा होता है, चंदा लेना भी पड़ेगा, चंदा देना भी पड़ेगा, पैसा देना भी पड़ेगा, वोट खरीदनी भी पड़ेंगी। जीतने के बाद में वहाँ अपने लोग बिकेंगे भी जो चुन के आते हैं, और दूसरे खरीदे भी जाएंगे। तो वहाँ पैसे का बहुत लेन देन होता है। पर संघों के अंदर तो पैसे का लेन देन होता ही नहीं, इसलिए संघ राजनीति में नहीं जा सकते। राजनीति राजनीति के अंदर आप कुछ लोगों का भला करोगे, कुछ लोगों का बुरा करोगे, क्योंकि सबका भला नहीं कर सकते। सारी पॉलिसी एक सी नहीं हो सकती, क्योंकि अलग-अलग विचारों के लोग होते हैं। तो किसी से आपकी दुश्मनी होगी और किसी से आपकी दोस्ती होगी। पर संघ के अंदर एक ही विचार होता है, यहाँ किसी की किसी से दुश्मनी हो ही नहीं सकती। यहाँ एक विचार के लोग होते हैं और सबका यहाँ सारे के सारे दोस्ती के ऊपर रहते हैं। राजनीति के अंदर परिवार परिवार को मारता है, काटता है। एक ही परिवार में चार चार राजनीति की पार्टियों के लोग रहते हैं, एक दूसरे के दुश्मन होते हैं। पर संघों के अंदर तो चार चार परिवार एक साथ ही खाना खाते हैं। संघों के अंदर तो बहुत ज़्यादा परिवारवाद है। संघों के अंदर तो परिवारों के झगड़े खत्म किए जाते हैं, इसलिए संघ राजनीति में नहीं जाते। पर क्या संघ राजनीति को अछूत समझता है? ऐसा सवाल आ सकता है। अगर नहीं जाएगा तो क्या अछूत समझता है, अनटचेबल समझता है, तो क्या उससे कोई सरोकार नहीं है, उससे कोई लेन देन नहीं है? तो संघों का राजनीति से पूरा का पूरा लेन देन है। संघ जो होते हैं वो ऑक्टोपस होते हैं, आठ भुजाओं वाले होते हैं, आठों दिशाओं में उनकी पहुंच होती है और आठों दिशाओं का ध्यान रखते हैं। चाहे वो आर्थिक है, चाहे सामाजिक है, चाहे बल है, फोर्स है, चाहे वो कि धार्मिक है, कैसी भी व्यवस्था है, चाहे वो राजनीतिक है, किसी भी है, चाहे व्यापारिक है, कोई भी व्यवस्था है, वो सबका ध्यान रखते हैं, क्योंकि सभी व्यवस्थाओं में समण होते हैं।
तो संघ हमेशा ये चाहता है कि राजनीति में समण सारे जाएं। वो राजनीति में इस तरह से जाएं कि पक्ष में भी सारे समण बैठें, विपक्ष में भी सारे समण हों, उनमें तर्क हो या वितर्क हो पर समण समण से करे। उसकी जो एग्जीक्यूटिव बॉडी हो उसमें सारे समण होने चाहिए, उनकी जो लेजिस्लेटिव बॉडी है, उनकी जो जुडिशरी है, उसमें सारे समण होने चाहिए। सारा सिस्टम में, सारे सिस्टम के अंदर समण होने चाहिए, क्योंकि उनकी संख्या 120 करोड़ पचासी परसेंट से ज़्यादा है और पचासी परसेंट तो बहुमत होता है, बहुमत से बहुत ज़्यादा होता है, पैंतीस परसेंट ज़्यादा होता है, डबल होता है बहुमत का। तो अगर राजनीति में जाएं और राजनीति में जाके सब में ना छाएं तो ऐसे समण का राजनीति में जाने का फ़ायदा नहीं। पर यह संभव कैसे होगा? पिचासी परसेंट लोग तो टुकड़ों में टूटे हुए हैं, पिचासी परसेंट लोगों ने तो हजारों राजनीतिक पार्टी बना रखी हैं, पिचासी परसेंट लोग तो किसी को कुछ समझते नहीं राजनीतिक पार्टियों में, और वो अपने प्रतिद्वंदी से लड़ते नहीं, वो आपस में लड़ते हैं। उनका वोट कहाँ जाता है, उनका सपोर्ट कहाँ जाता है, उनका नोट कहाँ जाता है, किसी को पता ही नहीं, किसी को बताते भी नहीं। ये पिचासी परसेंट लोग चुनाव के समय कहाँ खिसक जाते हैं, इसका कोई हिसाब नहीं, कोई किताब नहीं। तो ऐसे हिसाब किताब में जहाँ राजनीतिक लोग जाते हैं उनका पता ही नहीं है, तो जवाब कौन ले उनका, कौन किसको जवाब देंगे? वो तो लोगों से जवाब लेते हैं, लोग क्या जवाब देंगे? जो कोई उनसे कुछ पूछता है उसको हटा देते हैं, जो कोई उनसे पैसे का हिसाब मांगे उसको भगा देते हैं, जो कोई ये कहे कि तुमने जो पॉलिसी बनाई है चुनाव जीतने की हारने की वो ठीक नहीं है, कोई उनसे कहे कि समीक्षा करो तो समीक्षा में जो समीक्षा का नाम लेता है उसको कहते हैं कि तू बदमाश है, उसको निकाल देते हैं। क्योंकि वहाँ जो राजनीतिक पार्टियां हैं वो सच में राज, राजा की तरह बिहेव करती हैं, वो संघ की तरह या गण की तरह या लोकों की तरह व्यवहार नहीं करती। वो उनके अंदर तानाशाही कूट कूट के भरी हुई है। सारी राजनीतिक पार्टियों का ये हाल है जो समड़ों की है सारी, और वो किसी की शकल देखने को तैयार नहीं है, चाहे वो बर्बाद हो जाए चाहे वो हमें बर्बाद कर दें, इससे उन्हें कोई लेना देना नहीं है। क्योंकि क्या होता है राजनीति के अंदर, पहले जो लोग जाते थे राजनीति के अंदर वो जाते थे कि हम जाएंगे तो अपने लोगों की बात रखेंगे, वहाँ पे हम उनका नेतृत्व करेंगे, पढ़ के जाएंगे, बहस करेंगे, तर्क करेंगे। राजनीति के अंदर दो तरह के लोग वहाँ संसद में जाते हैं, विधानसभा में जाते हैं। जो बहुमत में होते हैं, बहुसंख्यक होते हैं, वो नियम बनाते हैं, नियम बदलते हैं, नियम ख़त्म करते हैं। यानी नियमों को ठीक करना, नियमों को ख़त्म करना, नियमों को बदलना, नियमों को बनाना और नियमों को लागू करना, नियमों को चलाना और उनकी देखभाल करना।
ये काम उन लोगों के हैं जो पक्ष में बैठे रहते हैं। और विपक्ष में जो लोग बहुमत में कम रह जाते हैं उसको विपक्ष बोलते हैं। उसके अधिकार ये हैं कि जो नियम बन रहे हैं या नियम नहीं चल रहे हैं उन पर वो तर्क वितर्क करे और वहाँ दर्ज करवाए कि तुमने ये कहा था, ये ठीक नहीं है, ये नियम ऐसा नहीं है, वैसा नहीं है, और अपनी सलाह दे। माने तो ठीक, ना माने तो वहाँ विरोध दर्ज करे। और उसके लिए फिर जुडिशरी भी होती है जो वहाँ कानून को प्रोटेक्ट करती है, संविधान को प्रोटेक्ट करने का काम होता है। तो खाली अगर वहाँ पे डिफीट हो जाती है तो वहाँ जा सकते हैं। पर आजकल लोग नियम बनाने नहीं जाते, कानून बनाने नहीं जाते। अब संसद या विधानसभाएं चलती नहीं है, वहाँ हेल्दी कोई डिस्कशन नहीं होता है, वहाँ काम रुक जाता है। अब वहाँ जो आते हैं, जो पूरे खबरें आती हैं, उन खबरों के हिसाब से जो संवैधानिक प्रक्रिया थी वो प्रक्रिया पूरी तरह से नहीं चल रही है, वो रुक जाती हैं, संसद का समय बेकार जाता है। लोग अपने अपने मैं मेरा मैं मेरा और अपने स्वार्थों में लिपटे रहते हैं। उन्हें ये नहीं एहसास होता कि हमने कितने नियम बनाए, कौन से नियम अच्छे हैं, कौन से नियम लागू हुए नहीं हुए। वहाँ वही नियम बनते हैं जो कुछ लोगों को पसंद हैं, बाकी वो देश को पसंद हो या ना हो। उसके बाद फिर लोग उसको प्रोटेस्ट करते हैं, जैसे किसानों ने प्रोटेस्ट किया, एक साल लगा, कितनी मेहनत लगी, कितना पैसा खर्च हुआ, सरकार का भी खर्च हुआ और आम पब्लिक का भी खर्च हुआ, तो विरोधाभास भी होता है, क्योंकि तर्क वितर्क नहीं होता और कुतर्क से अगर कोई नियम बनता है तो वो लोग उसका विरोध पे उतर आते हैं। तो आजकल का जो सिस्टम है राजनीति का वो गड़बड़ा गया है, अभी वो सिस्टम ठीक तरह से चल नहीं रहा है। ये बात संघ को पता है, पर संघ की अभी ऐसी हैसियत नहीं है कि वो अपनी राजनीतिक पार्टी को कह सके कि वोट देंगे जब इकट्ठे होके आओगे तब, नोट देंगे जब इकट्ठे होके आओगे तब, सपोर्ट देंगे जब इकट्ठे होके आओगे तब। कोई व्यक्ति अपनी राजनीतिक पार्टी से पूछता भी नहीं तुम हार क्यों गए। साल दर साल दर साल सारे चुनावों में हारते हैं, पर अकल नहीं आती, और कुछ अकल आती है तो लोग नई पार्टी बना लेते हैं। क्या कहते हैं, ये पार्टी बेकार है, अब हम खोलेंगे। वो पुरानी पार्टी पे क्या हुआ इस पर कोई नहीं बात करता, नई पार्टी खोल लेते हैं और लोग पूछते भी नहीं, लोग जानते भी नहीं। कभी भी लोगों ने ये नहीं कहा अरे भाई पिचासी परसेंट अगर सवर्णों की संख्या है तो हार का तो कोई कारण है ही नहीं, तो तुम लोग इकट्ठे क्यों नहीं होते? अगर तुम इकट्ठे हो जाते तो तुम्हारा एक रुपया खर्च ना होता, तुम सारे जीत जाते। पूरे सत्तर साल में तुम जितने एमपी एमएलए नहीं बने, अगर तुम इकट्ठे हो जाते तो तुम सौ परसेंट बन जाते, सौ परसेंट रिजर्वेशन की जरूरत नहीं पड़ती, तुम रिजर्वेशन देते। पर कौन समझाए, कौन कहे उनसे, क्योंकि उनके स्वार्थ हैं। क्योंकि कोई भी राजनीतिक पार्टी किसी के अधीन नहीं है, किसी भी व्यक्ति के अधीन नहीं है। राजनीतिक पार्टी के जो लोग, जो आका होते हैं, उनकी तानाशाही इतनी ज़बरदस्त होती है अगर आपने कुछ कहा तो वो सीधे सीधे आपको विरोधी पार्टी का बोल देंगे। आपने उनसे कुछ पूछ लिया तो सीधे सीधे विरोधी पार्टी का नाम नाम और ऐसी पार्टी का नाम लेंगे कि आप वो मुँह नहीं खोलोगे, चुप हो जाओगे, चाहे उनके अंदर के लोग हों या बाहर के हों। और हिसाब किताब तो वो किसी को देते नहीं, कितने पैसे आए कितने गए। वो पार्टी के पैसे से खूब मौज करते हैं, जहाज़ में आते हैं, हेलीकॉप्टर में घूमते हैं, अपने बच्चों की शादियां करते हैं, अपने बच्चों के बर्थडे मनाते हैं, अपने बच्चों की रौनक करते हैं, अपने बच्चों को पढ़ाते हैं, अपने बच्चों को लिखाते हैं, अपने बच्चों का भविष्य बनाते हैं, बढ़िया बढ़िया कपड़े पहनते हैं, शान से रहते हैं, शान से चलते हैं। कोई उनसे पूछे कि भैया ये तुमने कमाए क्या, तो वो कोई जवाब नहीं देते, क्योंकि सारे के सारे एक से हैं। कोई उनसे पूछे कि भाई ये चंदा जो हम देते हैं क्या इसलिए देते हैं कि परिणाम आए ना और तुम इसको अपने पर्सनल में खर्च करो, पर कोई पूछता नहीं। पर संघ पूछता है। संघ का दूसरा नियम है, चंदा देंगे ना लेंगे, बल्कि चंदे का हिसाब भी लेते हैं हम तो। संघ के नियम है कि यहाँ सारी जानकारी आनी चाहिए। इसलिए संघ में राजनीतिक पार्टियां नहीं आना चाहती, क्योंकि संघ लोगों के द्वारा है, लोगों का है और लोगों के लिए है। पर राजनीतिक पार्टी लोगों के द्वारा नहीं है, ना लोगों के लिए है, ना लोगों की हैं। राजनीतिक पार्टियां जितनी भी होती हैं वो by the me, for the me, of the me. आप किसी भी राजनीतिक पार्टी को उठा लो, वो कभी लोगों की इच्छा से नहीं बनती। तो राजनीतिक लोगों से अगर कभी आप पूछोगे कि भाई आप अलग-अलग रहते हो तो कैसे जीतोगे, तो दो तीन बानगी आपको सुनाता हूं। एक राजनीतिक पार्टी है, bamcef ने बनाई, नाम नहीं लेता, बुरा लगेगा उनको, वैसे हमें कोई डर भी नहीं है। तो मैंने उनसे कहा कि भाई, क्योंकि हम तो बहुत सालों से काम कर रहे हैं कि इकट्ठे हो जाओ, तो मैंने उनसे कहा कि भाई आप एक साथ राजनीतिक पार्टी बना लेते तो ज़्यादा अच्छा होता, हर बार पैसा खर्च होता है, लोग टूटते हैं, मायूस हो जाते हैं लोग, कोई परिणाम तो आता नहीं, अधिकार सारे चले गए। इसका जवाब तो दिया नहीं उन्होंने। क्या कहते हैं, लोकतंत्र के अंदर आप किसी आदमी की वोट का ब्लैकमेल नहीं कर सकते। वोटें स्वतंत्र होती हैं हर एक आदमी की। हम सौ पार्टियां बनाएं, इससे क्या मतलब है, वोटर आज़ाद है, वोटर जिसको देना चाहे दे। मतलब वो ये कह रहे हैं कि सौ पार्टियां बनाना, हज़ार पार्टियां बनाना ठीक है, वोटर की जिम्मेदारी है कि वो एक को चुने, वोटर की जिम्मेदारी है कि वो किसको दे। आप वोटर को बंधुआ नहीं बना सकते, आप बांध नहीं सकते, वो आज़ाद है। बाबा साहब अगर होते तो क्या कहते मुझे पता नहीं, पर इतनी सी बात उनको समझ में नहीं आई कि अगर एक ही पार्टी होती और तुम भी उसी पार्टी में होते तो वोटर वहीं वोट दे देता जहां एक पार्टी होती और वो मजबूत होती, सबके काम हो जाते। तो वोटर को तो अपना काम चाहिए, उसे कौन सा वहाँ विधानसभा में या लोकसभा में बैठना है।
दूसरे व्यक्ति से मैंने कहा, वो भी राजनीतिक पार्टी उसने खोल ली, वो साहब Kanshiram जी का चेला, ये सारे चेले साहब Kanshiram जी के हैं। मैंने उसको भी यही कहा कि भाई आप इतनी मेहनत करते हो, सारी बात है, अगर एक साथ इकट्ठे होकर एक राजनीतिक पार्टी बना लेते तो सबका भला हो जाता, ये अलग अलग होता है, नुकसान है। तो वो क्या कहते हैं, तर्क बहुत है सबके पास। तीन परसेंट वमन जब सैकड़ों राजनीतिक पार्टियाँ बना सकता है तो क्या पिचासी परसेंट लोग हजारों पार्टियाँ नहीं बना सकते? मैंने कहा गुरुजी लाखों बना सकते हैं, बनाओ भाई, अगर हजारों पार्टी बना के और लाखों पार्टी बना के तुम्हारा भला हो सकता है तो बनाओ। मैंने उनको ये भी कहा कि अरे भाई वो तीन परसेंट लोगों की जो पार्टियाँ हैं वो दिखावे की हैं, वो सब इकट्ठी हो जाती हैं, पर मुझे ये बताओ कि वो तीन परसेंट लोगों की पार्टियाँ जीत के सत्ता में कैसे आ जाती हैं और तुम्हारी हजारों पार्टियाँ बिखर के सत्ता से दूर कैसे चल चले जाती हैं, ये मंत्र बता दो मेरे को। वो मंत्र नहीं बताया उन्होंने मुझे, ना ही कोई बात की। आप किसी भी राजनीतिक पार्टी से पूछोगे उसके पास में एग्जैक्ट कोई ना कोई बहाना मौजूद है, पर इस बात को समझने को तैयार नहीं है कि अगर समणों की एक पार्टी होगी, एक राजनीतिक पार्टी होगी, तो चाहे वोट मांगो या ना मांगो, चाहे पैसा पास हो या ना हो, कुछ ना हो, लोग अपने आप ही जिता देंगे। ये बात किसी को समझ में नहीं आती, इसीलिए दिक्कत है। पर समण संघ से सारे के सारे इस बात का सबक सीख रहे हैं कि अगर संघ राजनीति में नहीं जाते, क्योंकि पहले भी संघ कभी राजनीति में नहीं गए, बुद्ध कभी राजा के दरबार में नहीं गए, राजा की नीति पर नहीं चले, राजा की कोई नीति उन्होंने नहीं मानी, उनकी नीति बिल्कुल अलग होती थी। जब वो शाक्य गण परिषद में थे, शाक्य संघ में थे, तब भी राजा की नीति नहीं चलती थी। जब उन्होंने भिक्खु संघ बनाया, धम्मिक संघ बनाया, धर्म का अलग से संघ बनाया, उसमें भी राजा उनके पास आके बैठता था, उनसे सलाह लेता था। वो कभी राजा के दरबार में नहीं गए, ना कुछ मांगने गए, ना ही कुछ कहने गए। राजा उनके पास आते थे, मंत्री उनके पास आते थे। और संविधान के अंदर भी जो राजे और महाराजे थे, जो सल्तनत थीं, आपको याद होगा कि भारत में संविधान से पहले सैकड़ों सल्तनत थी, सैकड़ों तरह के राजा थे, हर तरह का आइटम का राजा यहाँ मिलता था। पर जब सांघिक रचना हुई और संघ की शक्तियाँ आईं और संघ की नीति चली, तो उनकी जो राजा की नीति थी, राजनीति खत्म हो गई, पर शब्द रह गया राजनीति। ये हमें परेशान करता है। बेहतर होता कि हम इसको गणनीति बोलते, संघ नीति बोलते या लोकनीति बोलते, तो इसका बड़ा फायदा होता। इसलिए हमको बोलना चाहिए कि दो तरह की नीति होती हैं, एक होती है संघ की नीति जिससे संघ चलता है, और एक होती है राजा की नीति जिससे राजा चलाता है। यहाँ लोग लोगों को चलाते हैं, लोगों के द्वारा चलाते हैं। वहाँ सिर्फ अकेला एक राजा होता है, जो, जो उसकी मर्जी, जिसको चाहे उसको बादशाह बना दे, जिसको चाहे उसको सजा दे दे, जिसका चाहे उसका मकान बनवा दे, जिसका चाहे जिसका मकान तुड़वा दे, जिसको चाहे वो एनकाउंटर करा दे, जिसको चाहे वो जीवन जान दे दे दे, जिसको चाहो तो करोड़ों अरबों रुपया दे दे और जिसके चाहे तो सारे रुपया निकाल ले। ये राजा की मर्जी होती है। और जो सांघिक रचना होती है उसमें जवाब देना पड़ता है, संसद को जवाब देना पड़ता है, सबको जवाब देना पड़ता है। इसलिए संघ कभी राजनीति में नहीं जाते, ना पहले गए ना अब गए। भारत में और दुनिया में जितने भी संघ हैं वो कभी राजनीति में नहीं गए।
जिनका बिल्कुल सिद्धांत है, क्योंकि राजनीति की जो एज है बहुत कम है। राजनीति टेम्परेरी होती है, राजनीति में जो शक्तियां हैं वो आती जाती रहती हैं। राजनीति के अंदर हार भी होती है और जीत भी होती है। जब आप चुनाव लड़ते हो तो या तो हारोगे या जीतोगे, पर संघ की उम्र बहुत लंबी होती है। संघ परमानेंट होता है और संघ में कभी हार नहीं होती। संघ में हमेशा जीत ही जीत होगी, क्योंकि संघ लड़ता नहीं है। लड़ोगे तो हारोगे भी और जीतोगे भी, पर जुड़ोगे तो कभी नहीं हार सकते, क्योंकि जुड़े हुए हमेशा जीतते हैं। संघ जोड़ता है, संघ लड़ता नहीं है। कोई हमसे कहे कि संघ लड़ेगा, संघ को वहां लड़ना, संघ नहीं लड़ता भाई कभी भी। संघ तो जोड़ता है। संघ के जीतने की गारंटी 200% है और राजनीति के जीतने की और हारने की गारंटी 50-50% है, क्योंकि 50% में आप हारोगे भी और 50% में जीतोगे भी। इसलिए संघ कभी राजनीति में नहीं जाते, क्योंकि उनको हारना नहीं है। क्योंकि संघ बहुत बड़ी चीज़ होती है। संघ रोज राजनीति पैदा कर सकता है, अलग-अलग रोज पार्टियों को पैदा कर सकता है। जिसके पीछे संघ खड़ा होता है राजनीति वहाँ से आरंभ होती है, और जिसके पीछे संघ नहीं होता वो कितनी राजनीति कर ले उसकी बहुत टेम्परेरी होती है। 10 साल, 5 साल, 20 साल, 30 साल, बस इससे ज़्यादा नहीं। उसके बाद उसकी ख़त्म हो जाती है। फिर नए लोग आते हैं बिना संघ के, फिर पार्टी बनाते हैं, फिर वो ख़त्म हो जाते हैं। अभी नए नए बच्चे आए हैं, लड़के आए हैं, उन्हें कुछ नहीं पता, पार्टी बना ली, वो चल नहीं पाएगी क्योंकि संघ नहीं है। पहले वाले लोगों की नहीं चली, उससे पहले वालों की नहीं चली। जो समणों की इतनी पार्टियां बनी हैं उनका फेलियर का एक ही कारण है कि उनके पीछे संघ नहीं है। इसलिए अगर संघ होगा तो आप जो चाहें वो जब चाहें वो कर सकते हैं, आपको कोई नहीं रोकता, क्योंकि संघ के निर्णय संघ ही करता है, संघ ही सर्वोपरि है, संघ जैसा चाहे वैसा कर सकता है, संघ को कोई दिक्कत नहीं होती है। मेरे अगर किसी इस वक्तव्य से अगर किसी को कोई परेशानी हुई हो या किसी को अच्छा ना लगा हो तो संघ मुझे माफ़ करे, संघ मुझे माफ़ करे, संघ मुझे माफ़ करे। संघं नमामि, संघं नमामि। जय भीम, नमो बुद्धाय। किसी का कोई प्रश्न हो तो पूछ सकता है।